आपके हमारे सबके मन में ये प्रश्ण बार-बार आ रहा है कि क्या श्रद्धा बच नहीं सकती थी? जी हाँ, बच सकती थी श्रद्धा अगर पहले ही जब आफ़ताब ने उसके साथ मारपेड शिरू की थी, बत्तमिजी शिरू की थी, तभी वो कोई स्टैंड ले ले थी, हाँ, ऐसे बहुत सारे बार ऐसे हादसे हुए, वाकिये हुए और ऐसा समयाया, अगर चेत जाती तो ब 23 नवंबर 2020 को श्रद्धा ने ये पुलिस कम्प्रिंट तब दी थी, जब आफ़ताब ने उसका ये हाल कर दिया था नाक, गाल, गला, कमर के निचली हिस्ते पर बेतहाशा चोट और चोटों के निशान थे आफ़ताब ने तब श्रद्धा की बुरी तरह पिटाई की थी, इस पिटाई के बाद श्रद्धा को उसके दोस्त अस्पता ले गए तब श्रद्धा ने पुलिस स्टेशन में ये कम्प्लेंट दी थी और तब ही श्रद्धा ने तै कर लिया था कि अब वो आफ़ताब से अलग हो जाएगी लेकिन अफसोस वो फिर से आफ़ताब के साथ आ गई आफ़ताब ने तब श्रद्धा को एमोशनल ब्लैकमेल किया था शैद श्रद्धा से माफि भी मांगी तब ही तुर्शद्ध पसीच गई और फिर उसी आफ़ताप के पास पहुच गई इतना ही नहीं आफ़ताप के कहने पर ही उसने पुलिस स्टेशन में दी अपनी कंप्रेंट वापस भी ले ली पुलिञ्ष की तरफ से की गई है जो अरजी दी गई ती अलब के उपर में and जांच हुई है जांच के बाद में फुद जो कंप्लेंट है कंप्लेंट ने लिखित बयान दिया है कि उसकी आपको कोई गम्हेंजन तकरार रही नहीं आर जो वह इसका जो यह फ्रेंड था माँबाप ने आ के उनको इसको मतलब अमजहाया था करके ऊसके उसके चलते वह मतलब तो क्या ये कहा जा सकता है कि ये श्रद्धा की जिन्दगी की सबसे बड़ी नहीं बलकि आकरी घलती साबित होई जरा सोचिए अगर इस कंप्लेंट के साथ ही श्रद्धा आफ़ताप से अलग हो जाती तो क्या उसकी जान बस नहीं जाती चलिए श्रद्धा ने आफ़ताप पर भरुसा किया इसलिए वापस नहीं लोटी लेकिन उस आफ़ताप का क्या जिसने डेड़ साल पहले ही श्रद्धा के कातल की पूरी स्क्रिप्ट ही लिग डाली थी बस कतल की तारी को छोड़के इन लाइनों को फिर से बड़े गौर से पढ़िये श्रद्धा लिखती है आज उसने मेरा गला घोट कर मुझे मारने की कोशिश की उसने मुझे डराया ब्लाक मेल किया साथ ही ये भी कहा कि वो मुझे मार डालेगा मेरी लाश के टुकड़े करेगा और फिर बाहर फेक देगा श्रद्धा ने जो कुछ लिखा वो सब को जूब हुँ सच हुआ इसी खत में है कि आफ्ताव के तमाम जुर्म उस्सितम के बावजूद श्रद्धा उससे दूर क्यों नहीं जा रही थी अमर्दीप और हिमान शुमिर्श्रा के साथ अर्विंदोचा दिल्ली आज तक